दोस्तों किसान क्रेडिट कार्ड यानि की के सी के लिए हमें किस तरीके से ऑनलाइन अप्लाई करना है के सी बनवाने के लिए हमें कौन कौन से दस्तावेद देने हैं, इसकी क्या एलिबिल्टी है किस तरीके से हमें online apply करना है कितना bank KCC पर interest लगाता है और किस तरीके से bank से हमें KCC का approval लेना है सारी चीजे इस वीडियो में आपको बताने वाला हो तो चलिए सुरू करते हैं तो किसान credit card के लिए कैसे आपको online apply करना है यह बताने से पहले मैं आपको बता देता हूँ इस card पर मिलने वाले कुछ खास benefit के बारे में तो किसान credit card किसानों की सौटम की जो भी पैसे की जरूत होती है उसके लिए बनाया जाता है जब भी किसानों को फसल में बवाई करनी हो खाद भी डालना हो या फिर क्रेस में कोई भी पैसे की जरूत हो कोई क्रेस एंत्र खरीदना हो उसके लिए किसान credit card को आप बनवा सकते हैं किसान credit card जब भी आप bank से बनवाते हैं तो bank आपको एक limit इशू करता है उस limit पे जब भी आपको पैसे की जरूत हो तब आप पैसे को निकाल सकते हैं ऐसा जरूरी नहीं कि आपको limit अप्रूब हुई इमिडेट आपको पैसे निकालने की जरूरत हो आप तो एक रूपे debit card भी इशू किया जाता है जिसमें कि आपको bank जाने की भी जरूरत नहीं होती है आप अपना पैसा अपने ATM cards भी withdrawal कर सकते हैं गौर्वर्मेंट की तरफ से ये decide किया जाता है किसानों को कितनी जमीन पर कितना loan दिया जाएगा उसके बिहाब पर ही bank आप सभी को loan देता है यहाँ पर आपकी जो केसी से limit जारी होती है उस पर जो भी आपको amount issue किया जाता है उस amount को अगर आप timely repayment करते हैं जो कि करीब 12 महीने में एक बार आपको करना होता है वो repayment अगर आप timely करते हैं तो आपकी जो limit है हर साल 10% और भी upgrade होती चली जाती है और यह जो केसी सी जब भी issue होती है तो 5 साल के लिए valid होती है अब किसान credit card पर लगने वाले interest की अगर हम बात रहे हैं तो किसान credit card पर बैंक 7% annual के हिसाब से आपको interest charge करता है जिसमें कि किसान अगर अपना timely repayment करते हैं और आपको जो loan amount है वो 3,00,000 रुपे से कम है तो आप सभी को 3% का subsidy भी मिल जाता है जिसमें कि आप सभी का जो loan है वो 4% सालाना के हिसाब से हो जाता है अब हम बात के लेते हैं कि SEC की eligibility के बारे में तो किसान credit card कोई भी Indian farmer जिसके पास में क्रेसियोग जमीन है वो इसके लिए apply कर सकता है इसके साथ में crop farming जिसमें कोई बटाई पे अगर क्रेस कर रहा है वो भी किसान credit card को बनवा सकता है यहाँ पर किसान credit card को वो सभी लोग बनवा सकते हैं जिनके पास में जो क्रेसियोग है वो agriculture यूज की है और उनकी जो age है 18-60 वर्स के बीच में है तो अब मैं आपको बता देता हूं कि किसान credit card के लिए आपको online apply कैसे करना है तो किसान credit card आप चाहें तो offline में physically जा करके बैंक में विसिट करके वहां से भी बनवा सकते हैं और वहीं अगर आप online apply करना चाहें तो online apply के और वही किसान अभी कर सकते हैं जिनको PM किसान समानधी योजना का benefit दिया जता है कैसे apply करना है उसका मैं आप सभी को process बताने वाला हूँ किसान credit card को online apply करने के लिए हम अभी आ चुके हैं किसान कल्यान मंतारे की तरफ से चलाई जाने वाली website जो कि CST की सहायता से चलाई जाती है इस website के माध्यम से आप किसान credit card को online ही apply कर सकते हैं apply करने के लिए आपको यहाँ पर apply new for KCC का option मिलता है आपको इस option पर क्लिक कर देना है यहाँ पर अगर आपके पास में digital save ID यानि की CST की ID नहीं है तो आप किसी भी CST Center या फिर साइबर के फिर पर जा करके आप वहाँ से form को फिल करा सकते हैं तो यहाँ पर मैं अपनी ID को फिल कर देता हूँ इसके बाद में आपको login के option पे क्लिक कर देना है वेबसाइट पर login होने के बाद में आपको यहाँ पर apply new KCC आपको इस option पे क्लिक कर देना है क्लिक करते ही आपके सामने page कुस इससरी की का display आता है यहाँ पर आपको किसान का अधार number फिल कर देना है इसके बाद में आपको देगे submit की option पे क्लिक कर देना है यहाँ पर आप देखेंगे जो भी किसान की detail है सारी detail automatic है यहाँ पर display हो जाती है यहाँ पर प्रधानमंती किसान सम्मानेदी योजना में जो भी किसान ने पहले से detail को दे रखा है सब भी detail यहाँ पर auto populate हो जाती है यहाँ पर आप देखेंगे प्रतानमंति किसान सम्मानिधी याउजना की जो आईडी है आपको देखने को मिल जाती है साती हम यहाँ पर फार्मर का नेम, मेल, फिरमेर, जेंडर, मॉबाइल नंबर और यहाँ पर आपको एकाउंट टंबर देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर यह सारी detail आपको verify कर लेना है इनमें आपको changes करने की जरुवत नहीं है तो बाकी की detail को फिल करने के लिए page को नीचे के तरफ लेके आना है तो यहाँ पर आपके सामने एक option display होता है जहाँ पर type of KCC के बारे में आपसे पूछा जाता है तो यहाँ पर आपको बत KCC है और उसकी वो किसान limit बढ़ाना चाहता है तो यहाँ पर आप second option पे क्लिक कर सकते हैं वहीं पर third option है जिसका आप selection तब कर सकते हैं अगर KCC पहले से किसान के पास में था और वर्तमान में inactive हो चुका है और फिर से दोबारा से उसको active करना है तो यहाँ पर third option पे क्लिक कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं case सी बनाना चाहता हैं किसान के पास में पहले से कोई भी case सी नहीं है तो मैं first option को select कर देता हूं next option मिलता है जहाँ पर आप से पूछा जाता तो यहां पर अपने मन मताबिए जो भी आपको amount की need है आप फिल कर सकते हैं बाकि bank की इसमें changes कर सकता है जब भी file आपकी bank में जाती है तो यहां पर अगर आप कोई भी information को कम जादा भी फिल कर देते हैं तब आपको कोई भी problem आने वाली नहीं है तो यहां पर मैं 3 लग नहीं है साथ में जो account detail है आप यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर यह भी सारी information को आपको verify कर ले रहा है तो यहां पर आप देखेंगे आपके सामने दो policy के name आपको यहां पर दिखाए गए तो यहां पर आप देखेंगे first policy है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना जिसमें किसान को 12 रुपे साल के payment करने होते हैं जिसमें किसान 2 लाख रुपे तक का बीमा हासिल कर सकता है और वहीं जो दूसरी policy है प्रधानमंत्री जीवन जियोत योजना जिसमें भी किसान 330 रुपे साल के payment करके 2 लाख रुपे का बीमा हासिल कर सकता है तो यहां पर अगर किसान ने कोई भी लोन ले रखा है तो यहां पर आपको लोन की डीटेल सेयर करने का आप्शन मिल जाता है अगर पहले सी कोई भी लोन नहीं किसान के पास में तो यहां पर आपको नो की आप्शन पे क्लिक कर देना है इसके बाद में नीचे की तरफ आएंगे तो यहां आपको किसान का जो खसरा नमबर है, आपको टाइब कर दिना है। यहाँ पर अगर आपको खसरा नमबर नहीं पता है, तो आप पहले से जो खतोनी है उस पर देख सकते हैं। इसके लगए इंटरेनट के माधम से भी खतोनी को डाउनलोड कर सकते हैं। next option मिलता है जमीन का owner type आपको बताना है, जिसमें आपको selection करने के, तीन option मिल जाते हैं लिए फ़र्ष्ट option, आपको किसान की खुद की जमीन है तो यहां पर आपको आउनेट की option पेक्लिक करना है और वहीं जमीन को अगर आपने लीस्त की ले रखा है! तो आप को इहां पर Second Option पे क्लिक करना है तो यहां पर यह किसान की जमीन खुद की है तो Ownate की Opportun के जमीन पर मैं क्लिक कर देता हूँ इसकेपाद में Next Option में पूछा जाता है एरिया इन हेकटेर्स में तो यहां पर जितनी भी किसान की जमीन है यहाँ पर आपको hectares में type करना है next option मिलता है जहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि अभी वर्तमान में कौन सी फसल किसान ने बो रखी है तो यहाँ पर खरीब की फसल है रवी की फसल है या फिर कोई भी अधर तरीके की फसल है तो आप यहाँ पर select कर सकते हैं तो यहाँ पर खरीब की फसल में धान, बाजरा, मुंपली, सूरज, मखी इस तरीके की फसल कवर होती है और वहीं की रभी की फसल में गेहूं, जओं, चना, मसूर, सरसों इस तरीके की फसल बोई जाती है तो यहां पर जिस भी तरीके की फसल बोई हुई है वरतमान में आपको सेलिक कर देना है इसके बाद मैं नेश आप्शन मिलता है जहां पर आपसे पूछा जाता है जो किसान के सिसी बनवा रहा है वो अनिमल्स को पालने के लिए ओ फिसिंग को करने के लिए लोन लेना चाहते है तो यहां पर मैं इस उप्शन पे क्लिक कर देता हूँ इसके बाद मैं आपको सिक्योर्थी प्रपोस्टेट अफरेट की आप्शन में आ जाना है तो यहा पर मैं आपकोựण करूंगा, कि यहाँ पर आपको जमीन के ही डीटेल को आपको फिल करना है, तो यहां पर आपको अवन लाइन के option पे click कर देना है, और यहाँ पर भी living line आपको type कर देना है, इसके बाद में, आपको declaration को accept कर लेना है और यहाँ पर दिएगे submit detail की option पे click कर देना है submit की option पे click करेंगे तो यहाँ पर credit card को जो आप apply कर रहे हैं यहाँ पर आपको उसकी reference ID आपको देखने को मिल जाती है यहाँ पर इस application को अभी आपको online ही send करना होगा जिसमें आपको 35 rupees का payment करना होता है payment करने के आपको यहाँ पर Mac payment की option पे click करना है यहाँ पर मैं payment नहीं कर रहा हूँ अगर आप payment करते हैं तो उसके बाद में आपके सामने एक slip generate हो करके आ जाती है तो आसा करता हूँ आज की वीडियो आप सभी को काफी पसंदा होगा इस वीडियो को like करेगा अपने friends और family में share करेगा आप सभी के मन में कोई भी सवाल है किसी भी तरीके का सुझाओ है तो आप हमें comment box में जरू लिखीगा हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में तब तक लिए गुड़ बाई जाहिन